आप इन कहानियों के जरीए अपना और छोटे बच्चों का ग्यान बढ़ा सकते हैं। साथ ही इनसे मिलने वाली नैतिक सीख से आप अपनी सोच को बहतर कर सकते हैं। चलिए आपका ज्यादा टाइम ना लेते हुए कहानी को शुरू करते हैं। एक बार एक लोमडी शिकार की तलाश में घूम रही थी। उसकी नजर एक गध्धे पर पड़ी। वो गधा अकेले ही घास चर रहा था। लोमडी ने सोचा, क्यूं ना मैं गध्धे से दोस्ती कर लूँ, इसके सहारे मैं इनके जुंड में शामिल हो जाऊंगी और जब मेरा मन होगा, मैं इनका शिकार करके अपना पेट भर लूँगी। लोमडी ने अपनी चतुराई भरी बातों से गध्धे को अपना दोस्त बना लिया। गधा तो गधा था, उसने भी लोमडी को अपना दोस्त मान लिया और खुद ही उसे अपने जुंड की तरफ ले जाने लगा। लेकिन आधे रास्ते में उन दोनों को एक शेर मिल शेर को देखकर लोमडी डर गई क्योंकि शेर गधे के साथ साथ लोमडी को भी मार देता। लोमडी ने फिर अपना दिमाग चलाया। वो शेर के पास गई और बोली मैंने इस गध्धे से दोस्ती कर ली है, मैं इसे आसानी से आपका शिकार बना सकती हूँ, लेकिन आप अब वो वहाँ से भाग नहीं सकता, इसलिए मौका देखते ही शेर ने उस लोमडी को पकड़ा और उसका शिकार कर दिया। लोमडी के बाद शेर ने आराम से उस गद्दे का भी शिकार कर दिया। मौरल स्टोरी की सीख, पहली सीख, जो लोग दूसरों का बुरा करने की सोचते हैं, उनके साथ भी बुरा ही होता है। दूसरी सीख, जो लोग अपने दोस्तों को धोखा देते हैं, अक्सर वो लोग खुद को भी बरबाद कर लेते हैं।